नेक्स्ट मार्केट है guys stock market. And guys stock market के बारे में लगभग बहुत लोगों को पता ही होता है एंड किसी को इसके बारे में इंट्रोड्यूस करवाने की ज़रूरत नहीं है। फिर भी यहाँ पर यूएस stock market है वो दुनिया में यानी कि वर्ल्ड में बहुत ही फेमस है। एंड अगर आप इंडियन मार्केट में यानी कि इंडियन stock market में ट्रेडिंग करना चाहते हो तो वहाँ पर भी कर सकते हो। और गाइस यहाँ पर पिछले हंड्रेड ईयर्स में जो भी इम्पोर्टेंट चेंजेस हुए हैं उसकी बात करें तो यहाँ पर यूएस मार्केट एक ऐसा है जिन्होंने यहाँ पर डोमिनेंस अचीव कर लिया है। यानी कि यूएस मार्केट में क्रैश आता है तो ओवरऑल मार्केट में क्रैश आता है एंड यूएस मार्केट में अगर यानी कि बुलिशनेस है तो और बहुत सारे यानी कि उसके बाद जो भी मार्केट है उसमें भी बुलिशनेस आपको देखने को मिल सकता है। एक्सचेंजेस वेयर कंसोलिडेटेड यानी कि एक्सचेंजेस है वो कंसोलिडेट होने लगते हैं। सिक्योर सेक्टर रोटेशन ऑकर्ड यानी कि जो भी लॉन्ग टर्म के लिए जो रोटेशन होता है यानी कि मनी रोटेशन होता है, जैसे कि बिटकॉइन की अगर बात करें तो जब बीटीसी डोमिनेंस ऊपर जाता है तो अल्ट सीजन ख़त्म होता है एंड बीटीसी में बुलिशनेस आता है, और बीटीसी डोमिनेंस जब नीचे जाता है तो अल्ट सीजन आता है एंड बिटकॉइन में आप ऐसा कुछ चेंजेस देखने को नहीं मिलता है, यानी कि ज़्यादातर चेंजेस देखने को नहीं मिलता है। और गाइस stock market में आपको वेल नोन कंपनीज आपको मिल जाएगी जहां पर आप ट्रेड कर सकते हो, invest कर सकते हो, जहां पर public companies like Apple, Amazon, Disney, H S B C, Shell and Volkswagen जैसी बड़ी बड़ी कंपनी में भी आप ट्रेडिंग कर सकते हो। थर्ड थर्ड नंबर पर है Derivativemarket. यहाँ पर आपको option trading, future trading and C F D S यानी कि विदाउट ओनिंग की आप यहाँ पर ट्रेड कर सकते हो एंड इसके बाद आप हेज ट्रेडिंग कर सकते हो जहाँ पर आपका रिस्क कम होता है या फिर बढ़ भी सकता है। इसके बाद आप ग्लोबल Financial markets में भी एंटर कर सकते हो, यानी कि उसका भी आपको एक्सेस मिल जाता है, जहां पर forex market, stock market, commodity index, C F D S and और भी बहुत सारे एक्सेस आपको देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर आप लीवरेज ट्रेडिंग भी कर सकते हो, यानी कि जो भी लीवरेज आपको ten X, five X, two X बहुत सारे ऐसे लीवरेज आपको मिल जाते हैं एंड जहाँ पर आप स्मॉल फंड से बहुत सारा प्रॉफिट भी कर सकते हो एंड उसके साथ उसका रिस्क भी यहाँ पर लीवरेज के साथ बढ़ जाता है। Commodity market की अगर बात करें तो यहाँ पर दो तरीके से कमोडिटीज़ होते हैं, जैसे कि hard commodities and soft commodities. जहाँ पर हार्ड कमोडिटीज़ में आपको गोल्ड एंड ऑयल ट्रेड करने को मिल जाता है एंड उसके बाद सॉफ्ट कमोडिटीज़ की अगर बात करें तो यहाँ पर agriculture and live stock products आपको ट्रेड करने के लिए मिल जाता है। इसके बाद आपको सॉफ्ट कमोडिटीज़ में coffee, cocoa, cocoa, cotton, sugar and और भी बहुत सारे ऐसे कमोडिटीज़ हैं जहां पर आप ट्रेडिंग कर सकते हो। एंड और भी अगर बात करें हार्ड कमोडिटीज़ की तो यहाँ पर आपको क्रूड ऑयल है, W T I crude oil, natural gas, gold, silver, copper, platinum, ऐसे बहुत सारे हार्ड कमोडिटीज़ भी मिल जाते हैं जहां पर आप आसानी से ट्रेडिंग कर सकते हो।